सो हे गाईज वेलकम बैक टू एनदर ब्लॉग गाईज सुबह के हो रहे हैं साड़े आठ और सीन कुछ ऐसा होने वाला है कि हम आपने खेत पे कुछ सब्जी ओगरा की खेती क्या इसमें थोड़ा सा ऐसे ओपन था तो सोचा की सेरियों को कबर कर दिया जा तो गाईज आप ल लगा दिया है और उधर लोखी है यह आपको जो दिख रहा है यह मूली तो आप लोग को दिख रहा है यह मूली में जूम करके आपको दिखाता हूं और इसमें हरा मिर्च लगा दिया होँ अभी तयार होग है पौधा यह मैंने टमाटर लगाए हैं यह टमाटर का पौधा और हम आप लोग देख सकते हैं मैंने बोला ना कि इसमें सारी सबजी है मैंने लगा दिया है और यह यह're लोकी और यह है खीरा और यह भिंडी है और यह अपना ही यह धान लगा हुआ है लास्ट मास तक जहां तक पींड़ दिखराय उदर से इधर वाले डान तक अपना ही खेत है यह पूरा धान उनकी खेती है इसमें थोड़ा इस्पेस था तो मैंने सोचा इसको कभर कर दिया जा एक दम फ्रं साउथ नार्थ इस्ट वेस्ट चारो तरफ यह अपने गाउं का वाटर टाइंक है दो-दो एक आरो का सप्लाई है और एक नार्मल है यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह काफी ग्रोथ कर गया है 10-15 दिन के अंदर इसमें से लौकी निकलने लगेगा और आपको उधर च यह सब लगतार यह जो आपको लगतार सब दीख रहा है यह सारा यह सब कुछ भेंडी है इसमें मैंने भेंडी भी लगा दिया है इधर की सारी सबजिया काफी ग्रोथ कर गई है आप लोग देख सकते हैं गाइस और इधर दूर-दूर तक जो दिख रहा है यह अपना यह अपना ही खेत है सब एकाद भी गया इधर पड़ेगा और वो जो घर के सामने वहां दिख रहा है वो भी अपना है और अपना खेत उधर भी पड़ेगा उस दिखे में का को का बच्वान से अपना है बढ़ेगा ज़ जढा है यह यह अपना है तो गाइस उमीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद जरूर आएगा और जो है इस ब्लॉग को मैं यहीं पर इंड करता हूं आपको मैं खेती की सब्जी यहां पर दिखा दिया पैसे थोड़ा सा 2-4-10 मिनट मॉर्निंग के लिए टहलने से बेटर है यहां पर 2-4 मिनट सा टाइम पास हो जाता है और क्या यह घर के लिए यह पर्शनल खाने पीने के लिए सब्जी है कोई बेचने ओगरा के लिए नहीं है यहां पर अपनी पर्शनल यूज में है खेत खाली था तो मैंने यहां पर लगवा दिया एक दम फ्रंट रोड पर है यहीं पर तो ठीक है गाइस मिलते हैं आप लोग से नेक्ष्ट ब्लोग में